Class twelfth में हो, नेक्स्ट ईयर Board Exam देने का सोच रहे हो, तो भाई ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि अगर आपको Board Exam देना है तो ये न्यूज़ आपको पता होनी ही चाहिए। अभी तक आपके लिए बहुत सारे न्यूज़ आ रहे थे कि भाई एग्जाम पैटर्न चेंज होने वाला है, मे भी बहुत सारे चेंजेस होंगे, लेकिन एक चेंज एग्जाम आने से पहले ही आ चुका है NCERT का भी proposal. अब ये क्या proposal है? इन्होंने कहा कि इतने सारे चेंजेस कर रहे हैं तो एक छोटू और कर लेते हैं। क्या? मार्किंग स्कीम को लेकर। Board Exam की तैयारियाँ ऑलरेडी बोर्ड ने स्टार्ट कर दी हैं, लेकिन उसी बीच मार्किंग स्कीम को लेकर एक नया proposal NCERT ने यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को शेयर किया हुआ है। तो मार्किंग स्कीम में क्या चेंज इन्होंने प्रपोज किए हैं, क्या वो चेंजेस इसी साल अप्लाई हो सकते हैं? अगर अप्लाई हो गए तो आपका नेक्स्ट ईयर होने वाला Board Exam कैसे चेंज हो जाएगा, कैसे आपके मार्क्स चेंज हो जाएँगे, वो सब चीजें आपको पता चलेंगी इस वीडियो में। तो अंत तक बने रहिएगा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देने वाले हैं शॉर्ट में। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बोर्ड एग्जामिनेशन पैटर्न में proposal क्या आया है। तो एक्चुअल में NCERT ने proposal दिया है कि भाई अभी तक जो ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स होते थे वो ट्वेल्थ के बेस पर ही डिसाइड होते थे, लेकिन अब ऐसा करिए कि अब क्लास नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ के मार्क्स को भी ऐड करिए ट्वेल्थ के साथ में। यानी कि अब जो ट्वेल्थ का रिजल्ट बनेगा उसमें कुछ पार्ट नाइन्थ के मार्क्स का भी होगा, कुछ टेंथ के मार्क्स का भी होगा, इलेवेंथ के मार्क्स भी किए जाएँगे विथ ट्वेल्थ। तो भाई जो इलेवेंथ में लापरवाही करते हो ना कि सर इलेवेंथ ठीक है आराम से मजे से पढ़ेंगे, ट्वेल्थ में मेहनत करेंगे, तो उन छोटे भाई बहनों के साथ शेयर कर दो इस वीडियो को कि अब नाइन्थ से तैयारी करना चालू कर दो अच्छे से, क्योंकि NCERT की एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जिसका नाम है परख। परख का काम क्या है कि आपकी जो एजुकेशन पॉलिसीज हैं उनको और बेहतर बनाना, आपको एज एन स्टूडेंट और बेहतर बनाना, उस पर यह काम करती है। तो उसने ही ये proposal दिया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को। तो परख का फुल फॉर्म क्या है? Performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. Students को किस तरह डेवलप किया जाए उसको लेकर ये संस्था काम करती है। तो परख ने ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को शेयर किया है proposal कि भाई ट्वेल्थ के मार्क्स सिर्फ ट्वेल्थ तक ही ना सीमित रहें, नाइन टेंथ इलेवेंथ को भी ऐड कर दूं। अब उसका वेटेज क्या रहने वाला है वो आइए जानते हैं। तो उनका कहना यह है कि अब नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ जो इंक्लूड होगा उसको हम किस तरह से डिसाइड करेंगे। तो उन्होंने प्रपोज किया है कि सुनिए, क्लास नाइन्थ का 15 परसेंट मार्क्स उठा लो। नाइन्थ में आपके जो मार्क्स आए हैं उसका 15 परसेंट पार्ट उठा लीजिए। इसी तरह से टेंथ में पाँच परसेंट बढ़ा के ट्वेंटी कर दीजिए कि टेंथ के ट्वेंटी परसेंट रिजल्ट को उठाएँगे। इलेवेंथ में जाएँगे तो फाइव परसेंट और बढ़ाकर ट्वेंटी फाइव परसेंट उठा लेंगे और ट्वेल्थ में आकर फोर्टी परसेंट हम आपको ट्वेल्थ का देंगे। तो टोटल आपका बन गया हंड्रेड परसेंट रिजल्ट। इस तरह से अब आपका रिजल्ट तैयार होने वाला है। अगर ये proposal एक्सेप्ट हो गया तो नेक्स्ट ईयर आपको कुछ ऐसा ही रिजल्ट मिलने वाला है। अब कई बच्चे परेशान होंगे कि सर नाइन टेंथ इलेवेंथ मत कराओ, इस साल छोड़ दो, अगले से देखेंगे, है ना। कितने लोगों को डर लग रहा है जल्दी से बता देना कमेंट करके। भाई नाइन्थ का फिफ्टीन परसेंट, टेंथ का ट्वेंटी परसेंट, इलेवेंथ का ट्वेंटी फाइव और ट्वेल्थ का फोर्टी परसेंट पार्ट यहाँ पर ऐड होगा। ये यहीं तक सीमित नहीं है, इसमें भी इन्होंने ब्रेक डाउन किया है। क्या ब्रेक डाउन है वो देखिए। इन्होंने कहा है कि नाइन्थ का जो फिफ्टीन परसेंट आप उठाओगे उसमें भी सेवेंटी परसेंट पार्ट होगा फॉर्मेटिव असेसमेंट का, ठीक है, और बाकी का थर्टी परसेंट होगा समेटिव असेसमेंट का। इसमें भी ब्रेकडाउन है। ये फिफ्टीन परसेंट भी दो पार्ट में टूटा हुआ है, फॉर्मेटिव और समेटिव में। इसी तरह से जब आप टेंथ में आओगे, ट्वेल्थ का जो आप ट्वेंटी परसेंट उठा रहे हो उसमें फिफ्टी परसेंट फॉर्मेटिव होगा, बाकी का फिफ्टी परसेंट समय से सॉरी समेटिव असेसमेंट से उठाया जाएगा। सिमिलरली जब आप इलेवेंथ में आ जाओगे, भैया इलेवेंथ का रिजल्ट उठाया जाएगा तो आपका फोर्टी परसेंट पार्ट फॉर्मेटिव असेसमेंट है, बाकी का सिक्सटी परसेंट आपका समेटिव असेसमेंट से आने वाला है। ट्वेल्थ में बात करेंगे तो ट्वेल्थ में आपका ये थर्टी परसेंट है और समेटिव आपका होगा सेवेंटी परसेंट। यहाँ पर इसका वेटेज धीरे धीरे देखिए बढ़ता जा रहा है और यहाँ पर इसका वेटेज डिक्रीज होता जा रहा है। तो जैसे जैसे आपकी क्लासेस, मतलब आपको दोनों ही टाइप के परफॉर्मेंस देने पड़ेंगे, चाहे वो फॉर्मेटिव असेसमेंट हो चाहे वो समेटिव असेसमेंट हो, सब में अब मेहनत करनी है, एक से काम नहीं चलने वाला, तब जाके आपका ट्वेल्थ का ओवरऑल रिजल्ट इस बेस पे बनेगा। तो ये proposal कितने लोग चाहते हो इसी साल एक्सेप्ट हो जाए, जरा बता दो मुझे जल्दी से कमेंट करके। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, इसमें भी कुछ चेंजेस और ऐड किए हैं। परख का कहना यह है कि आप एक काम करो, ये क्रेडिट के टर्म्स में ऐड करो। किस भैया ये जो परसेंटेज उठा रहे हो ये किस बेस पर उठाओगे? ये उठाओगे क्रेडिट के टर्म्स में, क्योंकि आपको पता है एनईपी अब क्रेडिट पॉलिसी भी लागू कर रही है, तो उसके बेस पर ही इन्हें उठाना है। तो वो क्रेडिट कौन से होंगे, कितने होंगे, वो जान लीजिए। इनका कहना है कि नाइन्थ और टेंथ में जो आप क्रेडिट उठाएँगे वो होंगे आपके कितने, फोर्टी।
और वहीं पर इलेवन ट्वेल्थ में हो जाएंगे 44। ठीक है भाई, तो इस बेस पर अब आपका ट्वेल्थ क्लास का रिपोर्ट कार्ड बनने वाला है। अगर ये एक्सेप्ट हो गया तो कुछ ऐसा ही आपको 2025 से दिखेगा और इसी तरह से आपकी मार्किंग भी पूरी तरह से चेंज होने वाली है। तो नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ वहाँ पर क्रेडिट सिस्टम को यूटिलाइज करके आपको क्रेडिट मिलने वाले हैं और उसके बेस पर आपके मार्क्स में, मार्कशीट में काफ़ी चेंजेस नेक्स्ट ईयर से हो सकता है देखने को मिल जाए। तो जिन बच्चों की तैयारी अच्छी चल रही है, पढ़ रहे हैं अच्छे से, उन्हें टेंशन नहीं लेनी है। जिनका पिछला कुछ खराब रहा है तो भाई वो थोड़ा सा चीज़ों को ट्वेल्थ में और बेहतर कर सकते हैं और उसके लिए आपको पता है कि आपके जो छोटे भाई बहन हैं उन्हें अभी से अवेयर कर दीजिए कि भाई अच्छे से पढ़ लो, क्योंकि आगे ये बहुत काम आने वाला है और अगर ये अप्रूव हो गया तो फिर तो भविष्य आपका बदलने वाला है। ठीक है, बाकी ट्वेल्थ में है या इलेवेंथ में है या नाइन टेंथ या सिक्स टू ट्वेल्थ किसी भी क्लास में, वेदा हमेशा आपके साथ है। वेदा का ऐप अगर आपके पास नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, फटाफट ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि वहाँ class six to twelfth complete course आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाता है। साथ में आपको यूट्यूब पर डेली लाइव क्लासेस भी मिल रही हैं इलेवन ट्वेल्थ के लिए सभी सब्जेक्ट की। तो चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐप में आपको क्लासेस के अलावा भी सारे फीचर्स मिलते हैं, चाहे वो पीडीएफ नोट्स हो, प्रैक्टिस सेशन हो, चाहे वो आपके डाउट सेशन हो, आप अपने डाउट्स भी हमारे साथ क्लियरली डिस्कस कर सकते हैं। यूट्यूब पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि डेली लाइव क्लासेस आपको मिल रही हैं। इसके अलावा इंस्टा पेज पर भी हम अवेलेबल है, तो वहाँ पर भी हमें ज़रूर फॉलो करें, जिससे आप नई चीज़ें सीखें और आपको नॉलेज भी बूस्ट होता हुआ ज़रूर मिलेगा। साथ में बच्चा लाइव क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हो तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर सारे अपडेट्स मिलते रहते हैं, तो उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये था न्यूज, कैसा लगा आपको? आप चाहते हो ये अप्लाई हो इसी साल या नेक्स्ट ईयर, तो इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much, have a great day, take care, bye bye.